चुनावों का समय चल रहा है और चुनाव में जाहिर है रैलियां होना स्वाभाविक है। तो ऐसे समय में जब जननायक जनता पार्टी राजस्थान में चुनाव लड़ रही हो और कुरुक्षेत्र के आंधी, यानी कि वो कुरुक्षेत्र जहां पर महाभारत का युद्ध लड़ा गया, जिस धरा पर धर्म और अधर्म की लड़ाई लड़ी गई, उस धरा पर शाहबाद मारकंडा विधानसभा में जननायक जनता पार्टी ने 5 नवंबर को रैली रखी है। रैली के क्या मायने हैं, क्योंकि चुनाव का वर्ष है, चुनाव के वर्ष में जैसे मैंने पहले बताया कि राजस्थान में चुनाव है, जननायक जनता पार्टी का वहां पर भी जोर लगा हुआ है कि वहां पर ज़्यादा से ज़्यादा विधानसभा की सीटें दर्ज करें और विधानसभा में अपनी चाबी से कह रहे हैं कि ताला खोलें। जसविंदर जी, चाबी से खोलने की तैयारी राजस्थान में भी कर रखी है क्या आप लोगों ने?
बिल्कुल, पहले हरियाणा में चाबी से ताला खोला है और अब राजस्थान में भी चाबी से ताला खोलेंगे। तो हमारी पार्टी जिस प्रकार से निरंतर लोगों के बीच में रहकर लोगों को कार्य करने का काम करती है और आपने देखा होगा कि जिस प्रकार से हरियाणा प्रांत में माननीय उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी ने हर वर्ग के लिए काम किया, चाहे वो व्यापारी हो, किसान हो, मजदूर हो, हमारे नौजवान हो, हर एक वर्ग के लिए उन्होंने उनके दुख दर्द को समझा है और उनके लिए काम किया है। और कहीं ना कहीं लोग ये चाहते हैं कि ऐसी व्यवस्था हर राज्य में होनी चाहिए।
इसीलिए कल रैली,
कल की रैली जो ऐतिहासिक रैली होने जा रही है, चार साल के अरसे में हमने निरंतर जिस प्रकार से माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने हरियाणा प्रांत के लिए लोगों के हित के लिए काम किए, पीछे कोरोना का समय आ गया, हम जो हम नहीं उन्हें बुला पाए और कई ऐसे और भी समय नहीं निकल पाए। निरंतर हम माननीय उप मुख्यमंत्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी का समय मांग रहे थे, तो उन्होंने हमारे को समय दिया और पाँच नवंबर को ऐतिहासिक रैली शाहबाद की पावन की धरा पर होगी और उनके आने से शाहबाद को, हमारे कुरुक्षेत्र लोकसभा को, हमारे जितने भी यहाँ पर हमारे जो विधानसभा क्षेत्र पड़ते हैं, चाहे पिहोवा हो, चाहे लाडवा हो, शाहबाद हो और हमारा थनेसर हो, और इस लोकसभा में पड़ने वाले तमाम विधानसभाओं के लिए हमारे को कल जो लोगों का हजूम देखने को मिलेगा और माननीय उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी के द्वारा हमारे को नई नई सौगातें भी मिलेंगी, तो लोग इंतज़ार कर रहे हैं उसके लिए।
ऐसा ऐसा क्यों? डबल इंजन की आपकी सरकार है और आप आपके लोग भी मान रहे हैं सरकार आपकी ठीक ठाक चल रही है, डबल इंजन की सरकार है, आया आया सीएम, क्यों नारे क्यों ऐसे क्यों ऐसे क्यों लगा रहे हैं आप?
नहीं, आया आया सीएम के नारे नहीं, बिल्कुल हमने उनको उसको सच करने का जो काम किया है, हरियाणा प्रदेश के लोगों का ये सपना है कि जिस प्रकार से माननीय उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी ने हरियाणा हित के लिए काम किया है, कहीं ना कहीं लोग चाहते हैं कि ऐसे नेतृत्व को मौका देकर हरियाणा प्रदेश की जिम्मेवारी देनी चाहिए।
डबल इंजन की सरकार है आपके प्रदेश।
तो उसके लिए जो जो कार्यकर्ता हैं या आमजन है वो ऐसे नारे लगाते हैं और स्वाभाविक सी बात है, अगर मेरे मन में ये चाव है और मैं किसी को देखना चाहता हूँ तो वो ऐसे नारे जरूर लगेंगे।
चाबी की बात की जाए तो चाबी से आपने राजस्थान में भी तैयारी की हुई है, हरियाणा तो आपका चल ही रहा है पहले से, तो क्या कितनी मान के चलें सीटें वीटें आपकी हरियाणा की बात की जाए, क्योंकि मैं हरियाणा को ही देखता हूँ मोस्टली, तो कल शाहबाद विधानसभा में आपकी चुनावी वर्ष की रैली भी होने जा रही है।
जी। जी। देखिए, हर पार्टी अपने संगठन का विस्तार करती है, उसी हिसाब से हमारे राजस्थान के जितने भी चौधरी देवीलाल जी को चाहने वाले लोग थे, कहीं ना कहीं उनको एक नेतृत्व करने की एक क्षमता जो माननीय उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला में दिखी, तो उन्होंने अनुरोध किया कि आप राजस्थान में भी आइए, आपका राजस्थान में स्वागत है। जिस प्रकार से आपने हरियाणा हित के लिए काम किया है, हरियाणा में हमने आपको देखा है, आप राजस्थान में भी आइए और हम आपके साथ जुड़कर राजस्थान को भी अग्रणी।
अरविंद केजरीवाल जी भी आ रहे हैं हरियाणा में कल के दिन, कल आपकी रैली है, कल के दिन अरविंद केजरीवाल भी।
नहीं, देखिए, अरविंद केजरीवाल जी आए, हम उनका भी स्वागत करते हैं, लेकिन हम एक उनसे बात पूछना चाहते हैं कि आप ऐसी जो दोगली राजनीति है कम से कम वो तो मत करें। अगर आप हरियाणा में आ रहे हैं तो आपकी सरकार पंजाब में है, पहले आप पंजाब से एसवाईएल का पानी लेकर आएँ, जो हमारा एक, एक हमारा जो हिस्सा बनता है, जिसकी हमें चाहत है, जिसकी हमें ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर पानी नीचे जा रहे हैं और हमें पानी की सख्त ज़रूरत है। ऐसी दोगली राजनीति माननीय अरविंद केजरीवाल जी आप ना करें। लोग समझदार हैं, आपकी राजनीति को नकार चुके हैं और यहाँ पर बिल्कुल भी आपकी राजनीति चलने वाली नहीं है।
एसवाईएल बहुत बड़ा मुद्दा है, किसानों की जीवनदायिनी मानी जाती है, मगर वो लोग कहते हैं कि जब चुनाव आते हैं या चुनावों का वर्ष होता है तभी राजनीतिक पार्टियों को क्यों एसवाईएल याद आती है?
नहीं, राजनीति जब राजनीतिक मुद्दा हो, चुनावी समय हो, ऐसी बात नहीं है। आप हरियाणा प्रदेश के किसानों से पूछ कर देखो, उनके मन में जीवन जीवन दायिनी।
मैं तभी कह रहा हूँ जीवनदायिनी है किसानों के लिए।
आप पूछे ना, मैं खुद किसान हूँ, हमें पानी की ज़रूरत है, हमारे पानी नीचे जा रहे हैं, हम कैसे सर्वाइव करेंगे, कैसे अपनी फसलों को पालेंगे, पानी नीचे जा रहे हैं, बहुत सारी दिक्कतें दिख रही हैं हमें, तो हमें पानी की सख्त ज़रूरत है। आज पंजाब अपने आप को हमारा बड़ा भाई मानता है और छोटा भाई हरियाणा है। मैं तो कहता हूं कि अपने छोटे भाई को उसका हिस्सा दें। और विशेष रूप से मैं तो निवेदन करना चाहता हूं, हमारी बहन से मैं निवेदन करना चाहता हूं, माननीय भगवंत मान जी सीएम है पंजाब के और हमारी बहन उनकी अर्धांगिनी है, तो मैं उनसे विशेष रूप से निवेदन करना चाहता हूं कि बहन जी आप सीएम साहब से कहें कि हरियाणा के हिस्से का पानी आप हरियाणा को जरूर दें, आपका ज़्यादा फर्ज बनता है, आप वहां पर बैठी हैं, आपने ये दुख दर्द हरियाणा के लोगों का देख रखा है। बहन जी मैं तो आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप सीएम साहब को समझाओ कि हरियाणा के हिस्से का पानी जरूर दो, नहीं तो हरियाणा को दिक्कत हो जाएगी।
ऐसे समय में आप चुनावी अपनी रैली कर रहे हैं जीटी रोड बेल्ट पर, जीटी रोड बेल्ट को आपने क्यों इतना इम्पोर्टेंस, क्या कारण रहा कि जीटी रोड बेल्ट पर शाहबाद विधानसभा को करना पड़ा, जब जिस समय त्योहारों के दिन चल रहे हो, दीपावली है, भैया दूज का पर्व आने वाला है।
नहीं, देखिए, जीटी रोड बेल्ट पर हमारी काफ़ी टाइम से जो रैली नहीं हो रही थी, तमाम जो लोगों का एक, एक उनकी मांग थी कि माननीय उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी कहीं ना कहीं जीटी रोड बेल्ट पर आएँ और उन्हें देखें, उन्हें बहुत चाव है। ऐतिहासिक रैली होने जा रही है। मैं तो आपसे भी निवेदन करना चाहता हूं कि अपने कैमरे लेकर शाहबाद की पावन धरा पर आएँ और उन्हें ऐतिहासिक पलों को अपने कैमरों में सजोने का काम करें। आपने पहले भी बहुत अच्छे अच्छे जो रैलियों के ऐतिहासिक पल संजोए हैं और इस रैली के भी ऐतिहासिक पल अपने कैमरों में संजोए।
ये थे डॉक्टर जसविंदर सिंह खैहरा, कह रहे हैं कि कल की जो रैली होगी जीटी रोड बेल्ट पर बड़ी महत्वपूर्ण रैली होगी, क्योंकि अब तक जीटी रोड बेल्ट पर अगर हरियाणा प्रदेश की बात की जाए तो कुरुक्षेत्र में 5 नवंबर की रैली जननायक जनता पार्टी की महत्वपूर्ण रैली होगी। और रैली ऐसे समय में हो रही है जब सात लगते सूबे यानी कि राजस्थान में विधानसभा के चुनाव हैं, विधानसभा का ज़्यादा फोकस राजस्थान में है और तैयारी पूरी तरह से की हुई है कि अब की बार चाबी से ताला राजस्थान के जहां खुलेगा। तो वही कह रहे हैं कि 2024 के चुनाव में हरियाणा से डिप्टी हटाकर सीएम बनाकर विधानसभा में दुष्यंत चौटाला को पहुंचाना है। अशोक यादव, पंजाब केसरी।